क्षाइब दिजसेड़ मूusal कशोरा आज हम लोग ट्रांसप्रटेशन के बाद करें गे कुछ ो 6 तक ट्रांसप्रडेशन यानी स्पूस्व पॉस्व हमारे पास एक वैराऊस क्यों से एक उर समय श्लिकषा देएं बोलते हैं इसे वेराउसिस बोलते हैं हमें इतना प्रोडक्ट ये वेराउसिस में सप्लाई करना है और उनकी कैपेसिटी इतनी है तो हम कौन से वेराउसिस में कितना सप्लाई करें दूर समारा तो उसकी एक मैथड हम से हम सीखेंगे नौर्थ वेस्ट कॉर्नर मैथड ये र से पहले नॉर्थ वेस्ट कॉर्णन में नाम से ही पता चला है कि हमें इस वे में करना है यानि टेबल के 关ator नॉर्थ वेश्ट कॉर्νεर से हमें स्टार्ट करना है तो सब सबस्ब्द एस्टार्ट करते हैं जैसे हमर्बास थ्रीहंड्रेट स्टूर्स हैं इससामें ऐ स्टूर्ट्र इस साइड नॉर्थ साउथ यूश्ट वेस्ट यह वे में देखने का यहां पॉइंट से ओके तो हंड्रिट यहां पर हम बढ़ देते हैं यहां पर हंड्रिट की केपसिटी यह कंप्लीट हो गया अभी यहां पर हमने गूर्ट से रख दिया तो यह ऑक्क्यूपाइट सेल हो यह नॉन उक्क्यूपाइट सेल हुआ अभी दूसरे फैक्ट्री के लिए कौन से रखेंगे 300 लेकिन यहां पर हंड्रिट की कापिसिटी है हंड्रिट रख दिया 200 बचा 200 तो यह ही आएगा कोई और कापिसिटी है ने क्योंकि यह कैंसल हो गया यह कैंसल हो गया इसकी भी न अब यह चेक करना है किस सरके से होता है तो हम क्या देखेंगे के कि एम प्लस एंड माइनस वन इस इपल डू और क्यों पाइड सेल तो एम क्या है हमारी एम इस होरीज़न्टल लाइंस एंड क्या बोलते हैं एनिस पर्टिकल लाइंस तो हमारे यहां पर कितने हैं 123 मालब 123 कि वर्टिकल्स भी हमारी थ्री है कि माइनस वन ऑक्किपाई कितनी हो एक दो तीन चाह पांच तो यानि यह पैलेंस ट्रांस्पोर्टिशन हुआ अभी हमें इसका टोटल कॉस निकालना है तो टोटल कॉस की फ़र्मूला है 200 इंटू 4 जितना है यह गूस और इंटू उसके ट्राइस कर देने का प्लस हंडेड इंटू 3 अंडेड इंटू 5 प्लस हंडेड इंटू 9 प्लस हंडेड इंटू 5 और इसको जब आप सॉल्फ कर रहें तो यह कुछ एराउंड तो यह तीन वेराउसिस में गूर्स रखने का इतना कॉस्ट आएगा अगर हम यह मैंतर से एरेंज करते हैं झाल